क्या है कोरोना वायरस? चीन के वुहाना सहर से फैले इस वायरस ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है अब तक किन किन देसो में कोरोना वायरस ने दसतक दे दी है? वोप इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं साथ ही कितने लोग इसके सिकार हो चुके हैं कितने लोग संदिग्द हैं क्या भारत में भी क्लड़ा वायरस आ चुका है है अगर आया है तो ग sneeze पर है क्या उससे भारते लोगों पर फरक पड़ रहा है क्या है कोरोना वाइरस से होने वाली बीमारी के लक्षण कैसे उससे बचा जा सकता है क्या क्या सावधानिया हमें परतनी चाहिए कौन सी बीमारी होती है कोरोना वाइरस के कारण सरकार के अब तक के क्या इंतिजाम है का इस बारे में क्या कहना है सारी बातों के जवाब ए टू जैड हिंदी में आपको इस वीडियो में पताई जाएंगे वीडियो को सुरू से आंतर तक पूरा जरूर देखेगा अगर आप अपने आप में या आसपास के किसी व्यक्ति में कोरोना वायरस का कोई लक्षन महसू जरूर कीजेगा कोरोना वायरस वायरस का साथवा सबसे बड़ा परिवार है एक नया स्टेन है जिसकी पहचान चीन के वहान शहर में हुई है चीन का वहान शहर ही इसका प्राइम टार्गेट था जहां से यह वायरस दुनिया में फैल ने लगा है अब तक करीब 80 से जादर लोग इसके सिकार हो चुके हैं और करीब 3000 से जादर लोगों को संदिग्द मान कर उनका इलाज भी चल रहा है और 2744 लोगों में इस वायरस की पुष्टी भी हो चुकी है वही 461 लोगों की हालत नाजुक बनी हुई है समुद्री खाद पतार्थों से इस बिमारे की फैलने की आशंका बताई जा रही है इसके अलावा जानवरों के बाद मनुष्य में ये बिमारी आती है पहले जानवरों को होती है उनी से मनुष्य में ये बिमारी आती है और इसके अलावा हवा से रोगी जो पहले से संक्रमित है उसको चूने से जा उसके आसपास रहने से या द संबंदित पाचन संबंदित सुरुअटी लक्षणुपे होती है लेकिन जब मीवारी गंबीर हो जाती है तो के लक्षण भी गंबीर किया कैसे निमोनिया शाइस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीव या फिर किडिनी तक भी फेल होनी की संभावना होती है इससे दो भी महामारी फैलती है पहली Middle East Respiratory Syndrome 2012 में सबसे पहले साउधी अरब में इसकी पहचान की गई थी इसमें 800 से अधिक लोग इसके सिकार हो चुके थे उस समय उटों से ये बीमारी लोगों तक पहुची थी दूसरा Severe Acute Respiratory Syndrome 2003 में इसकी पहचान हुई थी और जबकि रोगी चीन में ही 2002 में पहला रोगे मिला था और 2003 में उसकी उस्टी हो पाई थी तब 650 से जादा लोग वारस से प्रभावित हुए थे उस समय ये चमकादर और बिल्लियों से इंसानों में फैला थी और इस बार ये बताया जा रहा है कि ये बीमारी चमकादर या फिर साप से इंसानों तक पहुची है चीन के साथ साथ अब तक थाईलेंड, औरस्टेलिया, अमेरिका, तक्षण कोरिया, फ्रांस, मलेशिया, सिंगापूर, जापान, वियतनाम, ब्रिटेन और नेपाल में कोरोना वारस के संक्रमित रोगियों की पुष्टी हो चुकी है इसके अलावा आसपास के बहुत से देश जैसे नेपाल, सिंगापूर, यहाँ पर सबसे ज़्याद है दादात मिल रही है रोगियों की तो ऐसे में भारत में इसके दस तक देने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि हवा के ज़रिये यह वायरस बहुत तेजी से फैल रहा है इसके अलावा बिना लक्षन वाले लोगों से भी यह वायरस फैल रहा है लॉसेंट मेडिकल जनरल ने रिसर्च प्रकासित कर दावा किया कि चीन के शेंजें शेहर के एक परिवार में सभी में संक्रमण मिला इस परिवर के 5 लोग हाल ही में वहां से लोटे थे जाश के दंध पाया गया कि बच्चे में क्रोना वायरस मौझूद था कि उसमें संक्रमण के कोई लक्षण नहीं थे पत्तब वायरस उसके अंदर मौझूद था लेकिन उसमें लक्षण नहीं थे यह बहुत ज्यादा ख खासता या चीकता है तो उसके ड्रॉपलेट्स आपकी आँखों से टच हो जाते हैं और आप भी उस कोरोना वैरस से संक्रमित हो जाते हैं या फिर रोगी को छूने के बाद अपनी हाथ से अपनी आखों को छूते हैं तो भी संक्रमन फैलने की जंभावनाई बहुत जादा ब गीड़ बाड़ वाले इलाके जैसे मॉल, बाजार वहां पर कम जाना चाहिए और खासते और छींकते समय कपड़े का इस्तमाल करना बेहत जरूरी हो गया है चीन में फैले कोरोना वाइरस के मद्दे नजर सुरक्षा तरस्टिकों से चीन ने 30 दिन के भीतर दो नए अस्पताल बनाने का एलान कर दिया है कोरोना वाइरस के बढ़ते कहर को देख चीन की सरकार ने 30 दिन के भीतर दो अस्पताल बनाने का निर्णे लिया है यहां एक साथ 2300 बैड पर रोग्यों को इलाज दिया जाएगा चीन सरकार के अनुसार 1000 बैड का अस्पताल 10 दिन के भीतर और 1300 बैड का अस्पताल फरवरी के मद्य तक तैयार हो जाएगा जिसमें कोरोना वाइरस से ग्रसित रोग्यों का बहतर इलाज किया जा सकेगा वहीं दूसरे मुलकों ने दूसरे देसों ने अपने नागरिकों को चीन से एरलिफ्ट करना सुरू कर दिया है और भारत में मुंबई, दिली, कोची एरपोर्ट पर बहुत ही ज्यादा सक्ताई बरती जाने लगी है और स्री लंका ने तो चीन के लोगों को स्री लंका में आने से रोक लगा दिया है दुनिया भर में हाखर मचाने वाले जानलेवय को रोना वारईए निप्टने की संउक्षा के लिए प्रथान मंतरी कारले में बैठक आयूजित की गई जिसमें प्र्थान मंतरी नेरनदर मोधी जी के प्रथान सचीव इसके अलावा चीन के एक अस्पताल में कोरोना वाईरस से ग्रसित मरीजों का इलाज करते करते ही खुद एक डॉक्त ने अपनी जान गवादि तो आप कह सकते हैं कि यह वारेश इतना जादा एक्टिव है इतना तीजी से फैल रहा है कि मरीजों का इलाज करते करते ही डॉक्टर ने अपनी जान दवा दी इसके अलावा अमेरिका ने अपने देज के नागरिकों से अपील की है कि वे जितना हो सके चीन जाने से कुछ समय के लिए बचे रहे बिटेन के प्रथान मंत्री ने अपने नागरिकों को अपने देज वापस बुलाने की पूरी जिम्मेदारी उठा ली है सेलंका ने तो चीन के लोगों को वीजा ओन अराइवल देना ही बंद कर दिया है वहीं रूस ने चीन से लगी सभी सीमय पूरी तरह से सील कर दी किसी जीतरे की आवाजाही पूरी तरह से बंद कर दी इसके अलावा पाकिस्तान के 2000 छात्र जो गुहान सिटी में रह रहे हैं पढ़ाई कर रहे हैं उन्होंने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान से गुहार लगाई है कि उन्हें वे वापस अपने मुल्क पाकिस्तान में एरलिफ्ट करा लें अगर उन दो हजार चात्रों में से किसी एक को भी संकर्मन हुआ तो सभी की जान खत्रे में पढ़ सकती है जिस तरह बाकी सभी देश अपनी नागरिकों को एरलिफ्ट कर रहे हैं वैसे ही पाकिस्तान के चात्र भी यही चाहते हैं कि उन्हें भी पाकिस्तान एरलिफ्ट कर वापस उनके मुल्क में ले जाए कोरोना वाइरस का सबसे संदिग्द मरीज सबसे छोटा मरीज इसे हम कह सकते हैं उसकी उमर मातर दो साल गये वह दो साल की लड़की अब तक की कोरोना वाइरस की सबसे छोटी मरीज सबसे छोटा रोगी माना जा रहा है जिसका इलाज वहान के ही एक अस्पताल में अभी चल रहा है अगर आप में या आप किसी परीचित में कोरोना वाइरस का कोई लक्षन महसूस करते हैं और आप भारती नागरिक हैं तो आप एक हेलप लाइन नमबर पर भी कॉल कर सकते हैं नमबर है 1-800-180-5145 पर कॉल कर सकते हैं और जो भी जरूरी बाते हैं उनसे आप शेर कर सकते हैं आपकी पूरी मदद की जाएगी वहीं भारत के गर बात करें तो भारत में कहां कहां पर संक्रम पहला है है कि वह कोरोना वाइरस से संक्रमित है यह नहीं बट जिस तरह के लक्षण उनमें दिखाई दिये तो संभावित तोर पर उन्हें यहीं समझ कर या फिर संदिग्द रूप में उनका इलाज किया जा रहा है गुंबई राजिस्थान और पिहार में अभी एक एक केस जंदिग्द रूप में मिला है जिनका इलाज किया जा रहा है तो ऐसे में आपको भी बेहदी एहतियात और साफधानी बरतनी चाहिए जो लक्षण हमने आपको बताए हैं उन लक्षणों को अगर आप अपने अप पर करने लके हैं बहुत जधा अधियाद सकता ही हो रहे है सभी हवाई अटो पर भारत और तूसरे देशों में हवाई अडो पर बहुत ही जादा जाच परताल की जा रही है ऐसे में भारत में भी बहुत सी गैडलाइन जारी की गई है कोरोना वारेस के लिए जैसे ऐसे सभी विक्ति जिन्होंने चीन देश की यातरा किया है परंतु जिन्मने भारत आगमन के समय पर कोई लक्षन पस्थित नहीं है वे चीन से आने के उपराद 28 दिनों तक घर के बाहर अपना आवाग्मन याथा संबाव स्तीमիद रखें ज़दी ऐसे वक्ति में भारत में आने के 28 दिन के भीतर में कोई लक्षन विक्त होता है तो खांसी या तो बुखार के लेक्शन के सित हो जाने वाले ऐसे यात्रियतकाल अपने निकटतम अस्पताल में संपर्क करें लेकिन हम अपने चैनल के माध्यम से यही अपील करना चाहेंगे कि साधरन खांसी जुखाम या सास पूलना को आप करोना वायरस ना समझे जरूरी नहीं है कि सभी साधरन खांसी जुखाम या सास पूलने की तकलीफ में आपने करोना वायरस मौजूद होगा